सो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Indian Tech Studio में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग अपने Facebook पे क्रिएट हुए रूम को कैसे डिलीट कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप लोग चाहते हैं Facebook पे क्रिएट हुए रूम को डिलीट करना, लेकिन आपको डिलीट करना नहीं आता है, तो फिर जानने के लिए इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है और फेसबुक ओपन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों, आपने अपने फेसबुक पे जो भी रूम क्रिएट कर रखा है वो रूम यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई देगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने भी यहाँ पर अपना एक रूम क्रिएट कर रखा है और ये रूम यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। और दोस्तों, अब आपको मैं बताऊंगा कि आप लोग किस प्रकार से क्रिएट हुए रूम को डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और अच्छे से समझिएगा, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपने रूम पर क्लिक करना है, ठीक है। आपको ज्वाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है, आपको रूम पर क्लिक करना है। जैसे ही रूम पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों, अब आपको ऊपर कॉर्नर में एक सेटिंग का आइकन दिखाई देगा, ठीक है। इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों देखिए, यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है, ठीक है। तो दोस्तों, आपको इसमें नीचे लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा एंड रूम का। तो दोस्तों, सिंपल आपको एंड रूम पर क्लिक करना है। जैसे आप एंड रूम पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपका जो रूम होगा वो यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो मेरा जो रूम है वो यहाँ पर डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग फेसबुक पे क्रिएट हुए रूम को डिलीट कर सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो रूम है वो यहाँ पर रिमूव हो चुका है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you दोस्तों।